समाजवाद, हमारे देश में समाजवाद कहा है? हमारे देश में तो अफसरवाद है, जाजपादवाद है, कुर्सीवाद है अरे समाजवाद तो तब आएगा जब आप अपने वोट की ताकत महसूस करेंगे ये जो वोट है ना ये कागस का टुकड़ा नहीं है कि डबे में डाला और चल दिये, ये वोट तुमारे परिवार, तुमारे देश, उसकी उनती की पर्ची है ये तो दो धारी तलवार है, जो दोने तरफ से काटती है ठीक जगा पड़े, तो देश खुशाल, और गलत जगा पड़े, तो देश का सत्यानाश अरे भाईयो, हम तो आपसे एक सवाल पूछते हैं जब आप अपनी बहन या बिटिया की शादी तै करते हैं, तो पहले अच्छा लड़का ढूरते हैं अच्छा खांदान देखते हैं, उसके गुन और अब गुन देखते हैं, तब जाकर कन्या की शादी करते हैं वोट भी तो तुमारी बहन और बिटिया है ना, उसको किसी को भी उठा कर दे देते हो अरे भाई, ये वोट तो भरो से मन्द और इमानदार को देना चाहिए, मगर आप लोग क्या करते हैं, बेशते हैं आपना वोट वोट का ब्लैक मार्किट करते हैं, जिसने जादा पैसे दिया, वोट तो ऐसे बाठते हो, जैसे वोट सडक पर मिलता है कभी किसी दोस को दे दिया, कभी अपनी जात वाले को दे दिया, और कभी बेश दिया अरे हम तो कहते हैं जो वोट बेचता है वो भी बहिमान है जो वोट खरिदता है वो भी बहिमान है तो फिर किस मूँ से हमें बहिमान कहते हो हाँ अरे अगर बहिमान लोग सरकार बनाएंगे तो सरकार तो बहिमान बनेगी ही तो फिर चिलाते काई को कि डाउन डाउन मुर्दाबाद जिस दिन तुम वोड खरीदने वाले को अपनी चौकट से धक्का मार कर बाहर निकाल दोगे उस दिन ये सब कुछ ठीक हो जाएगा अब देखो हमारे इन उपमक मुंत्रियों को इन बैमानों को किसने बेजा ये आपी की लोगों के बेजो है ना अब ये बैमानी नहीं करेंगे तो क्या करेंगे आज से 5 साल बाद जब इनको इलेक्शन लड़ना पड़ेगा तो ये पैसा कहा से लाएंगे अरे यहीं से तो लाएंगे ना अरे बोलिये बोलिये आप कहते कि हमने रिश्वत ली है बैमानी की है अरे हम कहते है हमने रिश्वत खाई है कोई कहता है बारा करोर कोई कहता है पंदरा करोर कोई सोला आप जानते हमने कितना कमाया है हां बासट करोर बासट करोर साट और दो सोचिए तो सही अगर 6 मेने में हमने 62 करोर रुपया कमाया है तो हमसे पहले इतने लोगों ने इतने सालों में कितने करोर कमाये होंगे है हिसाब लगा सकते हैं अब अरे जब आप हमारा हिसाब नहीं लगा सके तो उन लोगों का हिसाब कैसे लगा सकते हैं अरे हम तो कहते हैं उन लोगों से हिसाब मांगो, हम तुम्हारे साथ हैं, हम भी मिलकर हिसाब मांगेंगे, क्यों, क्योंकि अब, क्योंकि अब हमें पता चल चुका है, कि ये रुपया, ये पैसा कमाने का तरीका, कौन से रास्ते से होता है, बैमानी का पैसा किस रास्ते से कम के परगंबर हैं मकडर हम क्या हैं हम बाइमान हैं हम भी जानते आप भी जानते हैं लेकिन यह नहीं बोलेंगे वो सुनलीं आप लोगोंने क्योंकि हम इनका कच्छा चिठा जानते ना इनका बांढ़ा फोट सकते हैं इसलिए तो हम इन बैमानों के मुख्या बन गए पर हमारी बैमानी की कमाई गई कहा है क्या हम निगल गए अरे हराम का पैसा कि उन इमानदार लोगों की जैजाय कार करो उनी को वोट दो उनी की सरकार बनाओ और लोगतंतर के हाथ मजबूत करो पर वो इमानदार लोग भीक का प्याला लेकर वोट मांगने के लिए तुमारे दरवज्जे पर नहीं आएंगे अरे तुम्हें जाना पड़ेगा उनके दरवज्जे पर अपना वोट लेकर और उनसे बिनती करनी पड़ेगी कि हमारा वोट सुईकार करो वो देखिए आपके सामने बाल मुकुंत रिपाठी खड़े है आदी जवाने कल्यान है आप लोगों में यही तो खारावी है कोई बड़ी बड़ी बाते करे मीटी मीटी अच्छी अच्छी बाते करे आप धना धन तालिया बजाना शुरू कर देते हैं सुनकर खुश हो जाते हैं यह तालिय बजाना बंद करो यह तालिय बजाने का वकत नहीं है अरे आपके इस सीधे पन का तो लोग पाइदा उठाते हैं पहले हमसे पूछो ए राम अव्तार ए राम अव्तार वो 62 करोर रुपया कहा है वो 62 करोर हम बैंक में रखा है और यह रही उस बैंक के मलौकरों की जावियां 62 करोर बैंक में है अब को कि हम बहिमान है निश्वत खोर है दुखे बाज है बोलो अगर लोगों को कुर्सी पर बिठाने का हक आप लोग के पास है तो उनको कुर्सी से घसीट कर नीचे फैकने का हक भी ताकत भी आप लोग के पास होनी चाहिए साने देश्वत खोनाओ है और देश्वत खोनाओ में आप लोगों